नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। चुनाव के बाद अगर इस समय हरियाणा में कोई चर्चाएं हैं तो ये कि 17 तारीख को जो हरियाणा की सरकार बननी है वो उसका आकार कैसा होगा। अगर चर्चाएं हैं तो ये कि हरियाणा की जो सरकार बनेगी उस सरकार का कप्तान कौन होगा। लगभग nayab singh saini का नाम तय है, अगर कहें तो फॉर्मेलिटी बाकी है, लेकिन राजनीति हो, धर्म की बात हो या कहीं कुछ भी हो, कब क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। भगवान श्री राम के लिए राज तिलक होना था और लेकिन एक ही रात के अंदर ऐसा बदलाव हुआ कि उनको चौदह वर्ष का वनवास हो गया। खैर, ये राज की बातें हैं तो वनवास की बात करना यहाँ शोभा नहीं देगा। राजनीति के अंदर कब क्या हो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन फिर भी क्योंकि nayab singh saini का नाम तय था, nayab singh saini के नाम पर चुनाव मैदान में गए, nayab singh saini पूरे चुनाव में एक्टिव रहे, नायब नायक के रूप में सामने भी आए और संभवतः nayab singh saini हरियाणा के मुख्यमंत्री होंगे। अब टीम में कौन शामिल होंगे? अगर बात आ जाती है सेना प्रमुख की तो फिर बाद में आ जाती है कमांडर कौन-कौन होंगे, हरियाणा सरकार के वजीर कौन होंगे। मैंने आपसे अपने पहले वीडियो में शेयर किया, मैंने आपको बताया कि जातिगत समीकरण का आधार सबसे प्रमुख रहेगा। मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो के अंदर कि वैश्य अग्रवाल समाज से कौन-कौन मंत्री बन सकते हैं, किनका दावा मजबूत है। और इस वीडियो में आपसे बात मैं करूंगा हरियाणा के एक और बड़े समाज जिनके सबसे ज़्यादा विधायक चुन के आए हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, पंजाबी समाज। पंजाबी समाज से हरियाणा सरकार के अंदर कौन वजीर होंगे, किनका नंबर लग सकता है, किनका दावा गंभीर लिया जाएगा, इस विषय पर आपके साथ चर्चा में हूं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आठ नेता, आठ विधायक बने हैं पंजाबी समाज से, जिनमें सोनीपत से बने हैं निखिल मदान। निखिल मदान पहली बार विधायक बने हैं। डॉक्टर कृष्ण मिड्डा जींद से विधायक बने हैं। डॉक्टर कृष्ण मिड्डा तीसरी बार विधायक हैं। और अगर मैं कह दूं जींद के लिए तो जींद में लगातार 20 साल से मिड्डा परिवार विधायक चला रहा है। जींद के अंदर लगातार 2009 में विधायक थे कृष्ण मिड्डा जी के पिताजी डॉक्टर हरिचंद मिड्डा। 2014 में भी विधायक बने, बीच में उनका निधन हो गया, उपचुनाव हुआ तो उपचुनाव में डॉक्टर कृष्ण मिड्डा विधायक बने, उपचुनाव जीते रणदीप सिंह सुरजेवाला और दिग्विजय चौटाला को हराकर। उसके बाद में वो विधायक बने 2019 में और अब 2024 में हर बार मार्जिन भी बढ़ता गया। खैर, कृष्ण मिड्डा तीसरी बार विधायक, विनोद भयाना वो भी तीसरी बार विधायक, अनिल विज अंबाला कैंट के विधायक सातवीं बार विधायक, घनश्याम दास अरोड़ा यमुनानगर से दूसरी बार विधायक, जगमोहन आनंद करनाल से सीएम सिटी थी जो पहले, वहां से और पहली बार विधायक, प्रमोद विज पानीपत से दूसरी बार विधायक 2019 में बने और 2024 में बने, और धनेश अदलखा फरीदाबाद की बड़खल विधानसभा से और धनेश अदलखा जी पहली बार विधायक। ये आठ विधायक हैं, यानी कि अगर मैं फिर से दोहरा दूं, धनेश अदलखा, प्रमोद विज, जगमोहन आनंद, घनश्याम दास अरोड़ा, अनिल विज, विनोद भयाना, कृष्ण मिड्डा और निखिल मदान, ये आठ विधायक पंजाबी समाज के भारतीय जनता पार्टी से चुन करके आए। चर्चाएं चल पड़ी हैं कि सरकार में वजीर कौन बन सकता है, मंत्री कौन बन सकता है। अगर सीनियरिटी की बात करें तो सबसे पहले नंबर अनिल विज का आता है। अनिल विज सातवीं बार विधायक है, सरकार में बड़े मंत्री भी रहे हैं, गृह मंत्री भी रहे हैं, कई कई मंत्रालय संभाले हैं। मनोहर पार्ट वन और मनोहर पार्ट टू दोनों सरकारों में मंत्री थे, मुख्यमंत्री पद की दौड़ में रहे हैं, मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं। मैंने आपको एक वीडियो शेयर किया था, आप इसमें जाकर देख सकते हैं। मैंने इनसे बस में बताया था कि क्या अनिल विज अब मंत्री पद स्वीकार करेंगे, और आज भी मेरा सवाल फिर वही आ जाता है, सीनियरिटी की बात अगर आएगी, क्योंकि अनिल विज ने nayab singh saini के साथ मंत्री बनना यूं स्वीकार नहीं किया था, कह दिया था कि वो जूनियर है, उनसे इसलिए नहीं बनूंगा। डिप्टी सीएम की बात थी अनिल विज की, लेकिन वो नहीं बने थे। अब इस सरकार के अंदर क्या अनिल विज मंत्री बनेंगे, क्या अनिल विज मंत्रालय स्वीकार करेंगे, क्या जो उनका कद है सात बार के विधायक, क्या वो अब की बार पिछली बात जो उनकी सारी थी जूनियर के नीचे न मंत्री बनने वाली, क्या उसको दरकिनार कर देंगे और क्या वो मंत्री बन सकते हैं? मैं आपको बताता चलूं कि अनिल विज ने मंत्री बनने की बात कभी नहीं कही। जब विधानसभा चुनाव लड़ रहे थे तब भी कहा था कि मुख्यमंत्री पद की दावेदारी करूंगा, और अब जब चुनाव हो गया उसके बाद भी उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री पद पर मेरा दावा है। जगत प्रकाश नड्डा जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनसे मिल करके भी आए थे कल, उनसे कल मिलने भी गए थे। लेकिन सीनियरिटी जूनियरिटी अगर इसका पैमाना बनाया जाएगा तो फिर मुझे लगता है कि अनिल विज शायद मंत्रालय मंत्री पद खुद भी ना कबूल करें। हो सकता है अनिल विज, मैं अगले वीडियो में आपसे जिक्र करूंगा, अगले वीडियो में आपसे शेयर करूंगा विधानसभा अध्यक्ष के बारे में, तो हो सकता है अनिल विज ये कह दें कि वो मार्गदर्शक के रूप में सहयोग करेंगे। अगर अगली बात करें तो फिर बात आ जाती है डॉक्टर कृष्ण मिड्डा, जींद के विधायक, हर बार उनका जीत का जो आंकड़ा है वो बढ़ता चला गया है। सौम्य स्वभाव के हैं, जींद में अच्छी पकड़ है। सोनीपत लोकसभा में आता है जींद, और बांगर की धरती पर अगर मैं ये कहूँ डॉक्टर कृष्ण मिड्डा पिछली बार विधायक थे इकलौते, और अब की बार उनके साथ में सफ़ीदों भी साथ मिल गया। सोनीपत लोकसभा के अंदर ठीक ठाक हिसाब किताब रहा भारतीय जनता पार्टी का। हुड्डा साहब यहाँ मार खा गए, चोट खा गए अब की बार। कृष्ण मिड्डा मंत्री पद के बड़े दावेदार हैं, और कृष्ण मिड्डा का अगर मैं ये कहूँ कि उनके जिस हिसाब से उनका प्रोफाइल चल रहा है पॉलिटिकल, तो कृष्ण मिड्डा की लॉटरी लग सकती है, उनको मंत्रालय मिल सकता है। निखिल मदान पहली बार विधायक बने हैं, तो शायद निखिल मदान, क्योंकि सोनीपत में अगर डॉक्टर कृष्ण मिड्डा को हो जाएगा सोनीपत लोकसभा के अंदर, फिर पंजाबी समाज से भी, और पुरानी बात भी आ जाती है, निखिल मदान कुछ समय पहले ही कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आए थे लोकसभा चुनाव के बाद, विधायक बन गए, तो लगता है कि अब की बार उनको विधायक बनने में ही सब्र करना पड़ेगा। अगली बात करें तो विनोद भयाना हरियाणा जनहित कांग्रेस से एमएलए बने थे पहली बार 2009 में, उसके बाद में फिर विधायक बने, पहले बाद में हारे फिर विधायक बने। जब 2009 में बने तो संसदीय सचिव रहे थे। अब बात आ जाती है कि क्या अब की बार उनको कोई मंत्रालय मिल सकता है। हांसी से विनोद भयाना की जीत तो हुई, लेकिन उनकी जीत पर भी पहले संशय था, संदेह भी था। और अगर बात आ जाएगी पार्टी वाली, पार्टी के प्रति, इन सबको देखेंगे, हालांकि विनोद भयाना पुराने नेता हैं, खांटी नेता भी हैं और उनका अपना असर रसूख भी है, लेकिन क्योंकि हांसी और जींद में ज़्यादा गैप नहीं है, अगर जींद का नंबर लगता है मंत्रालय का तो फिर विनोद भयाना जी का भी नंबर शायद ना आए, उन्हें कोई और किसी अच्छे ओहदे पर बिठाया जा सकता है। अगर अगली बात करें तो फिर घनश्याम दास अरोड़ा सीनियर विधायक हैं, यमुनानगर से चुनाव जीते हैं, बड़े अंतर से चुनाव जीत करके आए, पिछली बार भी विधायक थे, अब भी विधायक हैं। घनश्याम दास अरोड़ा, बड़ी चर्चाएं थी पहले उनको टिकट भी कटने की, लेकिन टिकट भी मिला और चुनाव भी जीते, टिकट भी मिला और चुनाव भी जीते। मंत्री पद पर उनका भी दावा है, दिल्ली दरबार में दौड़ भी लगा रहे हैं, दिल्ली दरबार की तरफ उनका ध्यान भी है। सौम्य हैं, सौम्य स्वभाव के हैं, एक विधानसभा सेशन के दौरान मुझे भी मिले थे। घनश्याम दास अरोड़ा का नाम भी चर्चा में है, लेकिन देखना होगा, देखना होगा कि क्या उनका नंबर आता है या नहीं। अगली बात करते हैं तो प्रमोद विज। प्रमोद विज पुराने जो सियासी खानदान, सियासी परिवार है उससे भी आते हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए भी हैं, दूसरी बार विधायक बने हैं, 2019 में विधायक बने, 2024 में विधायक बने। अब प्रमोद विज के बारे में कहा जाता है बहुत शांत और बहुत सरल स्वभाव के नेता हैं। प्रमोद विज की पानीपत सिटी, पानीपत शहर के अंदर, और आप देखें तो फिर बुल्ले शाह और रोहिता रेवड़ी को बड़े अंतर से हरा कर भी आए हैं।
बड़े अंतर से हरा करके आए हैं। चुनाव की काउंटिंग के दौरान वहाँ पर आरोप भी लगे थे और उन आरोपों को 99 परसेंट बैटरी वाले आरोपों को कांग्रेस उठा भी रही है। प्रमोद विज दूसरी बार विधायक तो बने, लेकिन मंत्री पद की दौड़ करनाल लोकसभा में आती है, पानीपत विधानसभा सीट। क्या मनोहर लाल जी पर काफ़ी काफ़ी हद तक डिपेंड करेगा कि मनोहर लाल खट्टर कितना प्रमोद विज को आगे बढ़ाते हैं। अगले विधायक हैं तो धनेश अदलखा। धनेश अदलखा बड़खल से विधायक हैं। मनोहर लाल और कृष्णपाल गुर्जर दोनों के बड़े खास माने जाते हैं। इस विधानसभा चुनाव में उनको टिकट मिला, विधानसभा का टिकट पहली बार मिला। 2009 में भी धनेश अदलखा दावेदार थे, 2014 में भी अदलखा दावेदार थे, 2019 में भी टिकट की उनकी मांग थी और 2024 में भी रही। कई बार नगर निगम के पार्षद रहे हैं, उनकी माताजी भी नगर निगम के पार्षद रही हैं। हरियाणा मेडिकल काउंसिल के चेयरमैन भी रहे हैं, फार्मेसी काउंसिल के, सॉरी, हरियाणा फार्मेसी काउंसिल के चेयरमैन भी रहे हैं। जितना उनकी पकड़ कृष्णपाल गुर्जर जी के साथ में है, उतना ही उनका असर मनोहर लाल जी के साथ भी है। आज मैं सोशल मीडिया पर वायरल फोटोज़ देख रहा था तो उसमें वो दिखाई पड़ रहे थे बैठे हुए मनोहर लाल जी के साथ में। मनोहर लाल जी काफ़ी उनको अपने नज़दीक समझते हैं। और इधर कृष्णपाल गुर्जर की बात करें तो बड़खल विधानसभा के चुनाव प्रचार के दौरान में कृष्णपाल गुर्जर ने धनेश अदलखा के लिए पूरा एड़ी चोटी का जोर लगाया था। धनेश अदलखा के लिए कृष्णपाल गुर्जर ने कह दिया था कि चुनाव धनेश अदलखा का नहीं मेरा है। और इतना ही नहीं, एक बार तो कृष्णपाल गुर्जर की ये स्टेटमेंट आई थी कि जैसे मुझे देवेंद्र मेरा बेटा प्रिय है, वैसे ही धनेश अदलखा प्रिय है। फरीदाबाद से मंत्री कौन बनेगा ये काफ़ी हद तक डिपेंड करेगा कृष्णपाल गुर्जर पर भी। अगर ऐसा हुआ तो फिर धनेश अदलखा के पास दो संस्तुति होंगी, एक कृष्णपाल गुर्जर की और दूसरी मनोहर लाल जी की। इस लिहाज से धनेश अदलखा का दावा भी मजबूत है। अगर मैं आठ पंजाबी नेता जो मैंने आपसे बात की, पंजाबी समाज के भारतीय जनता पार्टी के आठ विधायक, अगर उनमें से सीनियरिटी के हिसाब से दे तो चार नेता ऐसे दिखाई पड़ते हैं कि जो मंत्री पद की दौड़ में काफ़ी आगे रहेंगे। हालांकि अनिल विज का नाम तमाम सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि अनिल विज को भारतीय जनता पार्टी कोई और बड़ी जिम्मेदारी देगी, क्योंकि जूनियरिटी और सीनियरिटी वाला जो मसला पिछले दिनों में उठा, आपको ध्यान होगा कि अनिल विज साहब को मनाने के लिए जब nayab singh saini मुख्यमंत्री बने तो फिर मनोहर लाल भी मनाने गए और nayab singh saini भी मनाने गए। बात भी चली, मंत्रिमंडल का विस्तार काफ़ी समय रुका भी रहा, लेकिन अगर अनिल विज उस समय मंत्री नहीं बने थे, मैं आपसे बता रहा हूं कि तमाम सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर मैं देख रहा हूं, उसमें अनिल विज का नाम है और अनिल विज काफ़ी सीनियर हैं, सात बार के विधायक हैं, सबसे सीनियर भारतीय जनता पार्टी के विधायकों में अनिल विज का नंबर आता है।
चाहे वो पंजाबी समाज से और चाहे भारतीय जनता पार्टी के विधायकों में। लेकिन इसके बावजूद मैं वही कह रहा हूं कि जो जूनियरिटी और सीनियरिटी वाला सवाल आज भी वहीं का वहीं खड़ा है और उस लिहाज से संभवतः अनिल विज खुद मंत्री पद ना स्वीकार करें। अगर बाकी सीनियरिटी में आता है तो अनिल विज फिर भी पहले नंबर पर हैं। अगर उसके बाद जो नाम आते हैं तो फिर डॉक्टर कृष्ण मिड्डा, तीसरा नाम घनश्याम अरोड़ा और चौथा नाम धनेश अदलखा। ये चार पंजाबी समाज के ऐसे नेता हैं जिनको मंत्री पद की दौड़ में काफ़ी आगे रह सकते हैं। अनिल विज, कृष्ण मिड्डा, घनश्याम दास अरोड़ा और धनेश अदलखा। आप कितने सहमत हैं? इनमें से कौन नेता हरियाणा सरकार की सरकार के अंदर जो नई सरकार बनेगी यानी कि सत्रह तारीख को, उसके अंदर मंत्री पद की शपथ ले सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।